हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे और मस्त होंगे। तो स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel science study में। आज हम लोग जो है एक नए टॉपिक के साथ उपस्थित हैं। आज हम लोग जो है कक्षा बारह रसायन विज्ञान का एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक को डिस्कस करेंगे। ये जो हम लोग टॉपिक लेकर के आज हम जो आए हुए हैं, ये बोर्ड के एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है, क्योंकि प्रीवियस ईयर पेपर में अगर हम देखें तो ये जो क्वेश्चन है बहुत दफ़ा आया हुआ है। इस वजह से हम लोग ये कह सकते हैं कि इस साल भी ये क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। तो ये क्वेश्चन कौन सा है, आइए हम लोग देखते हैं। ये क्वेश्चन हम लोग का है ज्विटर आयन। कि ज्विटर आयन क्या होता है, हम लोग के रसायन विज्ञान का एक अध्याय है कक्षा बारह के आ, कह सकते हैं सिलेबस में जैविक अणु, ठीक है, बायोमॉलिक्यूल्स, उसमें एक ये टॉपिक है ज्विटर आयन कि ये आखिर होता क्या है। ये बोर्ड के एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आइए सबसे पहले हम लोग इसकी परिभाषा देखते हैं कि ज्विटर आयन होता क्या है, उसके बाद इसके बारे में हम लोग जो है एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले इसकी परिभाषा हम लोग देखते हैं कि ज्विटर आयन होता क्या है, ठीक है। तो मैंने इसकी परिभाषा लिखी हुई है, जलीय विलयन में कार्बोक्सिल समूह एक प्रोटॉन मुक्त कर सकता है जबकि एमिनो समूह एक प्रोटॉन ग्रहण कर सकता है, जिसके फलस्वरूप एक द्विध्रुवीय आयन बनता है जिसे ज्विटर आयन अथवा उभयनिष्ठ आयन कहते हैं। ज्विटर आयन उदासीन होते हैं, ठीक है, ये इसकी परिभाषा थी। तो इसका कहने का मतलब है कि कोई ऐसे यौगिक की बात हो रही है जिसमें कार्बोक्सिलिक समूह और एमिनो समूह दोनों हमारे प्रेजेंट होते हैं, और उसमें जो कार्बोक्सिलिक समूह होता है वो क्या करता है, प्रोटॉन को दान करता है, और जो एमिनो समूह होता है वो प्रोटॉन को ग्रहण करता है, ठीक है। तो कहने का मतलब कि उसमें जो एक त्यागने वाला है और एक ग्रहण करने वाला है, ठीक है। तो ऐसे यौगिक को हम लोग यहाँ पे ज्विटर आयन कह रहे हैं। तो आइए अब हम लोग देखते हैं उदाहरण के माध्यम से। तो एक उदाहरण की अगर बात कर लें तो हमने एक एग्जाम्पल लिया हुआ है जो कि हम लोग का है R C H N H two C double bond O O H. यहाँ पे एमिनो समूह के पास एक लोन पेयर होता है। यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ जो कार्बोक्सिल समूह का जो ये हाइड्रोजन होता है ये यहाँ से निकल करके जो है एमिनो समूह के पास चला आता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है मतलब यह हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पे जो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में जो सहसंयोजक बंध बना हुआ है, यहाँ से ऑक्सीजन जो क्या करता है हाइड्रोजन के और अपने जो बीच के जो सहसंयोजक बंध में पार्टिसिपेट वाले जो इलेक्ट्रॉन है उनको क्या कर लेता है, वो अपने तरफ खींच लेता है और हाइड्रोजन जो है उसके पास एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं बचता है तो वो प्लस चार्ज उसके ऊपर आ जाता है। तो ये क्या करता है, यहाँ एमिनो समूह की तरफ देखता है और एमिनो समूह में जो नाइट्रोजन होता है इसके पास होता है एक लोन पेयर, और ये लोन पेयर को लेकर के जो है इसके साथ बंध बना लेता है और स्ट्रक्चर हम लोग का बन करके तैयार होता है R C H C double bond O. अब यहाँ ऑक्सीजन जो है हाइड्रोजन के दोनों इलेक्ट्रॉन को ले लिया तो इसके ऊपर माइनस चार्ज आ जाएगा और वो जो हाइड्रोजन है वो आकर के यहाँ पे लगेगा एन एच थ्री बन जाएगा। नाइट्रोजन ने अपने लोन पेयर को हाइड्रोजन को दान किया तो इसके ऊपर प्लस चार्ज आ जाएगा, ठीक है। तो हम लोग कह सकते हैं कि इसमें जो है हम लोग का पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज दोनों हैं, इस वजह से इसको हम लोग क्या कहते हैं, ज्विटर आयन कहते हैं, ठीक है। तो ये जो हम लोग का कंपाउंड मिला है इसी को हम लोग ज्विटर आयन कहते हैं, ठीक है। तो ये वीडियो जो है अच्छी लगेगी तो इसको लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने दोस्तों में, क्योंकि आपके साथ साथ आपके दोस्तों का भी भला हो सके। ये क्वेश्चन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग इसको तैयार कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा।